नमस्कार, जय हिंद विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform you are study में। आज के इस वीडियो में लेके आया हूँ अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए इम्पोर्टेंट कक्षा छः का विज्ञान विषय का पेपर, जो कि आपके आने वाले अर्धवार्षिक परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण रहेगा और आप सभी विद्यार्थियों के लिए वरदान साबित होने वाला है। तो आपसे निवेदन रहेगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सभी विद्यार्थी क्या करते हैं, वीडियो को अंत तक तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। भैया ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपके कोई पैसे नहीं लगते हैं और सब्सक्राइब करने से आपको ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि जो नया पेपर हम अपलोड करेंगे तो उसकी सूचना भी आपको सबसे पहले मिलेगी और वो पेपर आप सबसे पहले देखेंगे। तो सब्सक्राइब करने के बाद में जो बेल आइकन यानी घंटी बनी होगी, उस घंटी को भी ऑल के ऊपर आपको सेलेक्ट करना है। क्या किसके ऊपर? ऑल के ऊपर, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो सीधे सूचना आपके फ़ोन में आ जाएगी। सामान्य निर्देश दे रखे हैं यहाँ पे, इनको आप पढ़ सकते हैं। अपन डायरेक्ट चलेंगे पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, सर्वाहारी जंतु है। सर्वाहारी का मतलब है ऐसा जंतु जो कि मांस भी खाता है और दाने भी खाता है, तो वो होता है सर्वाहारी। तो गाय क्या मांस खाती है? नहीं खाती है ना, तो ये नहीं होगा। कौवा खाता है, मांस भी खाता है यानी अंडे वगैरह भी खाता है और साथ ही दाने भी खाता है। हाथी नहीं खाता है, बंदर नहीं खाता। इसमें सही आंसर क्या होगा अपना? ऑप्शन नंबर ब रहेगा, कौवा। अगला प्रश्न है, पौधों का कौन सा भाग मिट्टी के अंदर होता है? तो विद्यार्थियों आपको बताना पौधों का कौन सा भाग है वो मिट्टी के अंदर होता है। जड़, तना, पत्ती, पुष्प। तो आपको सीधे देख के ही उत्तर का पता लग गया होगा, बिल्कुल जड़। जड़ है वो अंदर होती है, ये मिट्टी है, इसके अंदर क्या होती है? जड़ होती है, तो इसलिए सही आंसर ऑप्शन आ रहेगा। अगला प्रश्न है, कॉकरोच में कितने जोड़ी पैर होते हैं? एक जोड़ी, दो जोड़ी, तीन जोड़ी, चार जोड़ी। तो विद्यार्थियों आप जरूर बताइएगा कमेंट करके। मेरे हिसाब से इसका सही आंसर ऑप्शन स रहना चाहिए, तीन जोड़ी। बाकी आप अपने हिसाब से इसका सही उत्तर है वो बता सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से निर्जीव है। निर्जीव का मतलब है जिसके अंदर जीवन नहीं है, जीव नहीं है। जल, सतर्क, काई, कीट। इसमें सही आंसर क्या होगा आप जरूर बताइएगा। मेरे हिसाब से सतर्क या जल होना चाहिए। अगला प्रश्न है, आवास किसे कहते हैं? तो समस्त जीवधारी प्राणियों के लिए रहने के लिए जो स्थान होता है उसे आवास कहते हैं। आवास घर के रूप में भी हो सकता है, आवास बिल के रूप में भी हो सकता है, आवास घोंसले के रूप में भी हो सकता है, आवास गुफा के रूप में भी हो सकता है। यानी जिस प्रकार का जीव उस प्रकार का उनका आवास होता है। अगला प्रश्न है कि क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है? तो नहीं, सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जीव अपने अपने हिसाब से भोजन करते हैं। जैसे कि कुछ जंतु हैं या फिर कुछ जीव हैं वो सर्वाहारी होते हैं, कुछ मांसाहारी होते हैं, तो कुछ शाकाहारी होते हैं।
अगला प्रश्न है, हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। प्रोटीन, आयोडीन वगैरह जो भी हैं वो भोजन के मुख्य पोषक तत्व हैं, उनके आपको नाम लिखने हैं। अगला प्रश्न है, तंतुओं से धागा निर्मित करने की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए, यानी तंतुओं से किस प्रकार से धागा बनाया जाता है वो आपको लिखना है। और अगला प्रश्न है कि क्या गैसें जल में विलीन होती हैं या हो जाती हैं, ये सारे सारे प्रश्न आप ठीक कर लीजिएगा, अच्छे अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला है विलेय और अविलेय पदार्थों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ऐसे पदार्थ जो कि जल के अंदर विलय हो जाते हैं, यानी उसके अंदर घुल जाते हैं, मिल जाते हैं, तो उसे विलय पदार्थ कहते हैं। और ऐसे पदार्थ जो कि जल के अंदर घुल मिल नहीं जाते हैं उसे अविलेय पदार्थ कहते हैं। विलेय पदार्थ में जैसे कि चीनी, गुड़, नमक, ये बता सकते हैं। अविलेय में आप चौक का बुरादा और चूना पत्थर ये बता सकते हैं। अगला प्रश्न है, पदार्थों के पृथक करने की हमें क्यों आवश्यकता होती है, यानी पदार्थों को अलग करने की हमें आवश्यकता क्यों होती है? क्योंकि पदार्थ है वो मिश्रित रूप में होते हैं, एक दूसरे में मिले हुए होते हैं और अगर उनका अपन उपयोग करेंगे तो सीधे उपयोग नहीं कर पाएंगे, इस कारण से उनको पृथक करके शुद्ध पदार्थ है उनको अलग किया जाता है, अन्य पदार्थों को अलग किया जाता है, इसलिए पदार्थों को पृथक यानी अलग किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या बारह के निष्पासन से क्या अभिप्राय है, यानी निष्पासन किसे कहते हैं और ये इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या तेरह है कि यदि किसी पुष्प की पंखुड़ियाँ परस्पर जुड़ी हो तो स्त्री केसर पंखुड़ियों से जुड़ा होगा। तो ये प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लीजिएगा कि सभी पुष्प की पंखुड़ियाँ परस्पर जुड़ी हो तो स्त्री केसर पंखुड़ियों से क्या जुड़ा होगा, ये आपको बताना है। फिर उसके बाद में चौदहवां प्रश्न है कि पुष्प के विभिन्न भागों के नाम लिखिए, यानी फूल के अलग अलग जो भाग होते हैं उनके नाम लिखने हैं। अगर ये नहीं आता है तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। एक पुष्प का स्वच्छ नामक चित्र बनाना है, यानी फूल का आपको चित्र बनाना है और उनके जो विभिन्न पार्ट हैं वो आपको बताने हैं। फिर बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, केचुए मिट्टी को किस प्रकार से उपजाऊ बनाते हैं? केचुए आपको पता है किसान के मित्र कहलाते हैं क्योंकि ये मिट्टी को उपजाऊ बनाने का काम करते हैं। तो किस प्रकार से बनाते हैं ये आपको लिखना है। फिर इसके बाद में प्रश्न संख्या सोलह है, सजीवों के विशेष लक्षण सूचीबद्ध कीजिए, यानी सजीवों के जो लक्षण हैं उनकी आपको एक सूची बनानी है। और प्रश्न संख्या सत्रह है कि प्रकाश संश्लेषण को समझाइए, यानी प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, किस प्रकार से पौधे इनको ग्रहण करते हैं, इनके बारे में विस्तार से बताना है। विद्यार्थियों जब भी आप उत्तर दें, आपको उत्तर दो लाइनों का आ रहा है तो आप कोशिश कीजिए चार लाइनों को लिखने की। अब चार लाइनों का आप लिखोगे तो इससे फायदा क्या होगा कि आप उत्तर बड़ा लिखोगे और बड़ा लिखोगे तो सामने वाले जो सर हैं वो समझेंगे कि बच्चे ने अच्छे से तैयारी की है, अच्छे से याद किया है, तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो इससे ये आपको फ़ायदा होने वाला है। और अंतिम प्रश्न है कि पौधों के प्रमुख भागों के नाम लिखिए, उनके कार्य बताइए। यानी पौधों के प्रमुख भाग कौन कौन से हैं, उनके नाम लिखने हैं और उनके कार्य हैं वो भी आपको बताने हैं। दोबारा से पूरा पूरा पेपर में एक बार बता देता हूँ।
देखिए, पहला प्रश्न था कि सर्वहारी जंतु कौन सा है, तो आपका सही आंसर था कौवा। और फिर दूसरा प्रश्न था कि पौधे का कौन सा भाग मिट्टी के अंदर होता है, तो जड़ होता है। तीसरा प्रश्न था कि कॉकरोच में कितने जोड़ी पैर होते हैं, तो मेरे हिसाब से तीन जोड़ी होते हैं। अगला प्रश्न था कि निम्न में से निर्जीव हैं, तो इस हिसाब से इसमें देखा जाए तो जल या फिर क्षत्रक, इन दोनों में से होना चाहिए, बाकी क्या होता है वो आप जरूर बताइएगा। पांचवा प्रश्न था आवास किसे कहते हैं। छठा प्रश्न था कि क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है। सातवां प्रश्न था कि हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व के नाम लिखिए। आठवां प्रश्न है तंतुओं में से तागा निर्मित करने की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए। नौवां प्रश्न है क्या गैसें भी जल में विलीन हो जाती हैं। और दसवां प्रश्न था विलेय और अविलेय पदार्थों में अंतर स्पष्ट कीजिए। ग्यारहवां प्रश्न था पदार्थों को पृथक करने की हमें आवश्यकता क्यों होती है। बारहवां प्रश्न है निष्पासन से क्या अभिप्राय है, ये कहाँ उपयोग किया जाता है। तेरहवां प्रश्न है यदि किसी पुष्प की पंखुड़ियाँ परस्पर जुड़ी हो तो स्त्री केसर पंखुड़ियों से जुड़ा होगा। और चौदहवां प्रश्न था पुष्प के विभिन्न भागों के नाम लिखिए। इसी में अथवा में ऑप्शन मिल जाएगा, एक पुष्प का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है। और पंद्रहवां प्रश्न था केचुए मिट्टी को किस प्रकार उपजाऊ बनाते हैं, यह आपको बताना था। और सोलहवां प्रश्न था सजीवों के विशेष लक्षण सूचीबद्ध कीजिए, यानी उनके विशेष लक्षण है उनकी सूची बनानी है। सत्रहवां प्रश्न था प्रकाश संश्लेषण को समझाइए। और अठारहवां प्रश्न है कि पौधों के प्रमुख भागों के नाम तथा उनके कार्य बताइए। तो विद्यार्थियों ये आपके पूरे के पूरे अठारह प्रश्न हैं जो कि आपके आने वाले अर्धवार्षिक परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट हैं। वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, मैंने शुरुआत में ही कहा था, आप भूल गए, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो ना यार, बिल्कुल फ्री है विद्यार्थियों, और आपके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको ही फ़ायदा होने वाला है क्योंकि सारे पेपर मैं अपलोड करने वाला हूँ। तो जितने भी विद्यार्थी अंत तक आए हैं आप सभी का धन्यवाद, आपने बड़े ही गौर से इस पेपर को देखा है। अब आप कमेंट करके मुझे बताइए कहाँ से इस वीडियो को देख रहे थे, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना है, वीडियो को लाइक भी करना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपके अपने सर उदय सर को दीजिएगा आज्ञा। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।